Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे प्रेग्नेंट होते ही, pregnancy कंसीव करते ही महिला की बॉडी में सबसे पहला लक्षण कौन सा नजर आता है। वैसे तो pregnancy के बहुत से लक्षण होते हैं, प्रेग्नेंट होते ही एक महिला की बॉडी खुद से सिग्नल देती है और आप उन साइंस एंड सिम्टम्स को नोटिस करके आप पीरियड मिस होने से पहले ही अपनी pregnancy का पता कर सकते हैं। सबसे पहली बात, pregnancy के लक्षण तो सभी को आते हैं, लेकिन इन लक्षणों की इंटेंसिटी महिला की बॉडी के ऊपर डिपेंड करती है। किसी महिला को बहुत सारे सिम्टम्स आते हैं जबकि कुछ महिलाओं को पता भी नहीं चलता है और पीरियड मिस हो जाते हैं, फिर टेस्ट के थ्रू पता चलता है। तो ये महिला की बॉडी पर डिपेंड करता है। अब चलिए pregnancy के पहले महत्वपूर्ण लक्षणों की बात करते हैं जो सभी महिलाओं में दिखाई देते हैं। तो अगर आप ओवुलेशन को ट्रैक कर रही हैं और ओवुलेशन के टाइम अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन भी अच्छे से बना रहे हैं, तो ओवुलेशन के टाइम जो एग रिलीज हुआ है, अगर वो फर्टिलाइज हो गया है और रिलेशन के छः से सात दिन बाद आपको इम्प्लांटेशन क्रैम्पिंग फील हो रही है, तो ये आपकी pregnancy का सबसे पहला लक्षण है। ये क्रैम्पिंग एकदम हल्की सी होती है। आ, क्यों होती है ये क्रैम्पिंग? जब फर्टिलाइज एग यूट्रस में चिपकता है तो जिस जगह पर वो चिपकता है वहाँ पर थोड़ी जगह बनाता है, उस जगह को कुरेद कर, जिससे महिला को हल्का सा क्रैम्प महसूस हो सकता है। इम्प्लांटेशन की क्रैम्पिंग पेट के निचले हिस्से में यूट्रस के पास होती है, नाभि के पास ये क्रैम्पिंग आपको महसूस होगी और ये क्रैम्पिंग बस कुछ सेकेंड्स आपको महसूस होगी। पूरा दिन आपको इम्प्लांटेशन की क्रैम्पिंग है वो फील नहीं होगी। अगर पूरा दिन आपको फील हो रही है ऐसी क्रैम्पिंग तो वो किसी और प्रॉब्लम की वजह से है या आपके पीरियड्स आने वाले हैं इस वजह से है। अगर आप ओवुलेशन के लगभग एक हफ्ते बाद नोटिस करेंगे तभी आपको इम्प्लांटेशन की क्रैम्पिंग फील हो सकती है। कुछ महिलाएं इस क्रैम्पिंग को फील कर पाती है और कुछ नहीं कर पाती। तो ये तो था pregnancy का वो इम्पॉर्टेंट सिम्टम जो प्रेग्नेंट होते ही पहले दिन से ही आपको आ सकता है। फिर कई महिलाओं को इम्प्लांटेशन क्रैम्पिंग के साथ इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग भी महसूस होती है, लेकिन इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग हर किसी को नहीं होती। केवल 33% महिलाओं को ही इम्प्लांटेशन की ब्लीडिंग होती है,
जबकि इम्प्लांटेशन के क्रैम्प्स सभी महिलाओं को होते ज़रूर है, बस कुछ महिलाएं फील कर पाती है और कुछ नहीं कर पाती। हल्की क्रैम्पिंग होती है, माइनर सी, जो कई बार नोटिस भी नहीं कर पाते। इम्प्लांटेशन के बाद बॉडी में प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ता है, उसके बाद आपको नोजिया, हेडेक, मूड स्विंग्स, ये सभी pregnancy के सिम्टम फील हो सकते हैं। अब ये सब सिम्टम्स जानना ज़रूरी क्यों होता है?
क्योंकि पहली बात तो जो कपल pregnancy प्लान करते हैं उन्हें एक तो जानने की बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट रहती है, इनके लिए पीरियड्स मिस होने तक का इंतज़ार करना बहुत मुश्किल होता है।
लेकिन अगर आप पीरियड्स रुकते ही तुरंत इन सिम्टम्स के थ्रू जान लेंगे तो आप अपनी बॉडी का अच्छे से ध्यान रख पाएंगे और जो अर्ली मिसकैरेजेस के चांसेस है उसे भी कम कर पाएंगे। तो आई होपफुली मेरा आज का वीडियो लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।